अगली खबर आ रही है गया जिले से जहां परिसत के सदस्टियों ने अफसर साही और सरकार के द्वारा सो तेला विवहार के कारण समविधान दिवस के अफसर पर जिला परिसत कार्याले में अनिश्चित कालें धर्ना दिया उक्त धर्णा की अध्यक्षताद जिलापरिसाद अध्यक्ष नैना कुमाधी ने किया धर्णा को संबोधित करते हुए जिलापरिसाद उपाध्यक्ष डॉक्टर सीतर प्रसाद ने कहा कि ग्यारा माह पूर्व त्रीस्तरी पंचायत चुनाव हो गया है और आज तक जिलापरिसाद को विकास कारियों से वंचित करके रखा गया है उनका कहना है कि एक चौपाल भी नहीं लगवा सकते हैं एक तरफ सरकार और दूसरी ओर अफसर साही दोनों मिलकर ग्रामेर छेत्रों में विकास को अवरुध कर दिये हैं पंद्रहवी वित्तियोजना की राज पड़ी हुई है लेकिन इसका उपियोग नहीं किया जा रहा है वित्तिये वर्स 2016-17 से लेकर 2022-23 तक का फंड राजिस सरकार वंकेंद सरकार द्वारा आवंटित बिभिन निकान निस्वादन नहीं किया गया है इस मौकी पर जिला परशत के सभी सदस्य स्वेताव सिंग यादव कुंदन चौधरी प्रेम कुमार सुरेश पसाड दॉक्टर पिंकी कुमारी आदी उपस्थित रहें हमारी आवाज को पहुँचाएंगे मुझे विस्वासा ताहर जो मजबूरी हो हमारे मंग पूरी करो हमारे मंग पूरी करो अफसर साही बंद करो अफसर साही बंद करो चाहें जो मजबूरी हो क्थितऊ है इसलिए कि हमारा 11 महिन हो गया एक भी विकास का काम नहीं हुआ है आकगर क्यों आखिर क्या है हमारे चित में जो भी पतरि निदी जाते हैं वो लोग फूषते हैं कि यतना दिन हो गया है विकास का काम तो अफसातारीन यह बना हुआ है कोई यहाँ बास सुनने के लिए नहीं है तो हम लोग अपना धरना पड्रशन दे रहे हैं जब तक हमारी मांगे पूरी नहीं नहीं होगा अम लोग यहीं रहेंगे या जिला परसद में खास करके हम लोग का इगारा माह चुनाव हो जाने के बाद भी अपने अपने छेफ रिवी कोई जिला परसद एक भी कार्ज सुचारू रूप से काम नहीं किया आज क्रोरों रूपिया सरकार का अवंटर यहां पड़ा हुआ है और बैंक का सोभा बढ़ा रहा है आज हम लोग का जनता भोट देकर करके उमीद परखरा उतरने के लिए चुनाव जिता करके हम लोग के भेजा था क्योंकि हम लोग कई बर्सों से जिला परसद में देख रहे हैं जो अफसर साही का रवया है आज जब भी जिला परसद का चुनाव होता है तो 46 में सो 42 गुहार जाते हैं अब मातर दू को तीन को आते हैं पहला चुनाव जित करके सरकार बदल गई है रवया भी वही है सरकार अपने हाथ में सरकार का सोतेला पन है खास करके पंचैती राज से पंचैती राज में अतना सोतेला पन है कि हम लोग का चुनाव जितेला के बाद जदी आप से हमसे काम नहीं लेना है चुनाव क्यों आप करवा रहे हैं और नही प्रश्ट परश्ट जी आरे 28 तारीक को हम लोग उनसे बारता करेंगे और उनको विरोध परदर्शन करेंगे मैं डॉक्टर सीतल परसाजादा उपाधाक जिला परसद्या जो खितना हमारे जाज़े को अगराट के हुए उसमें जो सही हुए जो भी हमारे लोग है भारत देश के लोग का नमन करते हों आज संवेदान दिवश भी है और बाबा साहब की मेरा अमेक्तर को नमन करते हुए स्थारणा प्रदर्शन के अस्थल पर हम लोग के ऑफिस का जाने के सामने हम लोग आज बैठें मुख्य कारण यही है कि हम लोगों को एक वर्ष 11 महिने को एक वर्ष हम लोग कह सकते हैं एक वर्ष हो जाने के बाब जुच हेत्र में एक भी काम सुरू नहीं है आप समझ सक जो पूरे विकास का जो निव होता है और जिला परिशत पंसहती राज का एक बहुत बड़ा पिलर अगर वो फिलर घुस्त हो जाए तो च्छत किस प्रकार से टिकी हुई रही है तो यह पिलर को कमजोर करने का काम जो सरकार कर रही है उसी का आज हम लोग सब लोग भियोध हम ही लोग के माध्यम से पंचायती राज के पर्तिनिधी के माध्यम से सरकार का जो योजना है वो गाउं गाउं तक पहुचता है और इस योजना को सरकार स्वेम बाधित कर रही है इससे क्या माना है हम लोग के जिलापरिशत का चुनाव करवाना उनको बंद कर देना चाह हम लोग यही निवेदन करेंगे सरकार से और संविधान दिवस के दिन मांग भी करेंगे कि बिहार कोई अस्पेशल राज नहीं है चुकि अस्पेशल महिलाओं की भी बात करेंगे कि बिहार में अस्पेशल महिलाओं को अधिकार नहीं दिया गया कई ऐसे राज है हमारे बग तो ये बिवस्था उन्हें वहाँ भी देने चाहिए